कोरोना वाइरस की वैक्सिन बनाने में जुटे वैग्यानिकों को भले ही अब तक सफलता न मिली हो लेकिन अब एक ऐसा मास जरूर तयार हो रहा है जो कोरोना की पहचान कर आपको अलर्ड कर देगा जी हाँ वैग्यानिक ऐसा मास बना रहे हैं जो बता देंगे कि आपको संक्रमन का खत्रा है या नहीं क्योंकि इसमें ऐसे सेंसर्स लगे होंगे जो कोरोना वाइरस के छूते ही आपको अलर्ड कर देगे ये मास्क ना सिर्फ कोरोना की पहचान करेगा बलकि वाइरस के संपर्थ में आते ही अपना रंग बदल देगा और आपको सिगनल देगा Massachusetts Institute of Technology और Harvard University के वैग्यानिकों ने साल 2014 में ऐसा ही एक मास्क बनाया था जो जीका और इबोला के वाइरस के संपर्थ में आते ही सिगनल देने लगता था अब इनी संस्थानों के वैग्यानिक कोरोना वाइरस के लिए ऐसा मास्क बना रहे हैं MIT और Harvard के वैग्यानिक जो मास्क बना रहे हैं वो वाइरस के संपर्थ में आते ही चमकने लगेगा वैग्यानिकों के हवाले से मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि जैसे ही कोई कोरोना संदिक इस मास्क के सामने सांस लेगा, छीकेगा या खासेगा तो तुरंथ वो मास्क फ्लोरेसेंट रंग में बदल जाएगा, यानि चमकने लगेगा एक से तीन घंटे के बीच मास्क फ्लोरेसेंट रंग में बदल जाएगा वैसे तो अभी ये प्रोजेक्ट काफी शुरुवाती दौर में है लेकिन वैग्यानिकों ने ट्रायल में सफलता मिलने की उम्मीद भी की है ये मास कई महिनों तक कमरे के तापमान पर सुरक्षित रखा जा सकता है साथ ही इसे कई महिनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं जाहिर है अगर ये तकनीक सफल साबित हुई तो कुरोना से बचने के लिए जद्धोजहत कर रहे लोगों को बड़ी रहत मिलेगी ब्यूरो रिपोर्ट